हे गाइस, welcome और welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। Kaise hai aap sabhi log? I hope सब ठीक होंगे। तो आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूं वो है ये सूजी का हलवा, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। बहुत इजी और क्विक तरीके से हम सूजी को, सूजी के हलवे को बना सकते हैं। खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। आप कभी भी इसको बना के फटाफट से खा सकते हैं। अगर आपका मीठा खाने का मन है तो आप ये ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फिर रेसिपी देखते हैं कि सूजी का हलवा मैंने किस तरीके से बनाया हुआ है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। अगर mere channel को आपने subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले subscribe करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो सूजी का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे जो सामग्री चाहिए वो है, सबसे पहले मैंने यहाँ पे सूजी ली है, तो ये आधा कटोरी सूजी है। तो आधा कटोरी की सूजी के लिए मैंने यहाँ पे आधा कटोरी शक्कर ली है। सूजी का हलवा थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है। और आधा कटोरी से कम मैंने यहाँ पे घी लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये काजू और बादाम हैं जिनको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे एक कप पानी है। तो ये सारी सामग्री हम सूजी का हलवा बनाने में यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाया हुआ है जिसमें हमने जो एक कप पानी लिया था हम उसको ऐड करेंगे और पानी को हम बॉईल आने तक गर्म कर लेंगे। तो जो हम सूजी का हलवा बनाएंगे उसमें हम गर्म पानी का यूज़ करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो दूसरी साइड मैंने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ाई हुई है। तो जो हमने सूजी ली थी आधा कटोरी, उसको हम ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमें सूजी को रोस्ट करना पड़ेगा। सूजी को रोस्ट करेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं एक दो मिनट के लिए सूजी को रोस्ट कर लूँगी। इसमें से अच्छी खुशबू आ खुशबू आने लगेगी और इसको मैं घी डाल के रोस्ट करूँगी। तो पहले मैं एक मिनट के लिए इसको बिना घी के रोस्ट करूँगी, उसके बाद मैं इसमें घी ऐड करूँगी। तो सूजी रोस्ट हो चुकी है, एक मिनट हो चुका है। अब हमने जो आधा कटोरी से कम जो घी लिया था हम उसको ऐड करेंगे और इस सूजी को हम घी में रोस्ट करेंगे अच्छे से। तो घी को और सूजी को हम अच्छे से पहले मिक्स कर देते हैं। फिर अगेन हम इसको एक से दो मिनट के लिए फिर से इसको भूनेंगे घी के साथ।
तो घी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम दो मिनट के लिए फिर से सूजी को भून लेते हैं। तो लगातार चलाते हुए सूजी को भूनना है, वरना सूजी जल जाएगी और नीचे से चिपकने भी लगेगी। तो लगातार चलाते हुए भूनेंगे। और दूसरी साइड भी जो पानी हमने रखा था गर्म होने के लिए, उसमें भी बॉईल आना शुरू हो चुका है। गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। तो यहाँ देखिए सूजी में भी अच्छा सा कलर आ चुका है और ये भुनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये भुन चुकी है। अब हमने जो पानी गर्म करके रखा हुआ था, बॉईल करके रखा हुआ था पानी, हम उसको ऐड कर देंगे और साथ ही साथ तुरंत हम इस सूजी को और पानी को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो यहाँ पे सूजी को और पानी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें जितना भी पानी हमने डाला था उसको हमें सूखने देना है, उसको रिमूव करना है। तो इसको हम अच्छे से दो मिनट के लिए भूनेंगे। तो ये देखिए सारा पानी, इसका जितना भी पानी हमने डाला था वो अच्छे से सूख चुका है। तो अब हमें इसमें जो हमने शुगर ली थी उसको ऐड करेंगे और फिर से हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए हम फिर से इसको भूनेंगे। तो शुगर मिक्स कर दी है यहाँ पे, ये देख सकते हैं कितना टेस्टी दिख रहा है ये सूजी का हलवा। खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है और बहुत ही इजी और क्विक तरीके से इसको हम बना सकते हैं। अब यहाँ पे हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे थे, काजू और बादाम, हम उनको ऐड कर देंगे। आप ड्राई फ्रूट्स अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम और काजू लिए हैं, तो इनको हम मिक्स कर देते हैं पहले अच्छे से। तो ये देखिए मिक्स कर दिया है मैंने इन सभी को और हमारा सूजी का हलवा बनकर एकदम तैयार है। तो गर्मा गर्म हम इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर सकते हैं। तो सूजी का हलवा मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। ये देखिए सर्विंग बाउल में निकाल लिया है मैंने। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है और गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पे बादाम के टुकड़ों के साथ गार्निश किया है, जो कि बहुत अच्छा लुक दे रहे हैं और खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।